सो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप? <laughs> सो, बहुत टाइम से कमेंट्स आ रहे थे कि सर टूल वेबसाइट के ऊपर Adsense Approval मिलता है या नहीं मिलता, उसके ऊपर वीडियो लाओ, वीडियो लाओ, वीडियो लाओ। सो, मैं आज आपके लिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आया हूँ। सो, आपके जो डाउट्स है वो क्लियर हो जाएंगे इस वीडियो के अंदर। मेरे खुद के जो सब्सक्राइबर्स हैं उनके भी यही सवाल है, बाहर से भी मुझे वही सवाल आते हैं, इंस्टाग्राम के ऊपर भी मुझे वही मैसेज आते हैं। सो टूल वेबसाइट के ऊपर बेसिकली Adsense Approval मिलता है या नहीं मिलता, तो मैं आपको स्ट्रेट फॉरवर्ड यहाँ पर कह रहा हूँ मिलता है। ठीक है, अब कौन से टूल के ऊपर मिलेगा वो भी मैं बताऊंगा। एनी टूल के ऊपर मिलता है जो एसईओ रिलेटेड है। ठीक है, हाँ, उन टूल के ऊपर नहीं मिलेगा जो फेक हर एक प्रोडक्ट को जनरेट करता है, गूगल के पॉलिसी के खिलाफ है, उनके ऊपर नहीं मिलता। अब जो बाबा जी पहले ही बैठे हुए हैं जिन्होंने कहा है कि टूल वेबसाइट फालतू होती है, जिसके ऊपर अप्रूवल नहीं मिलता है, सो उनको इसके बारे में नहीं पता। उन्हें खाली ब्लॉगिंग करनी चाहिए, उन्हें टूल वेबसाइट के बारे में बक बक नहीं करनी चाहिए। मैं आपको एग्जाम्पल दिखाऊंगा। सो सबसे बड़ा एग्जाम्पल हमारे पास है स्मॉल एसईओ टूल। इसके अंदर काफ़ी सारे फीचर्स हैं और बहुत सारे टूल हैं। ठीक है, आप देख सकते हो ये एक पॉपुलर वेबसाइट है, इसके जो पेजेस हैं वो काफ़ी रैंक होते हैं। सो, यहाँ पर आप देख सकते हो ये जितने भी हैं ये सब Adsense Approval वाले ऐड चल रहे हैं। ठीक है, सो ये कोई फेक ऐड नहीं है इनके, तो ये काफ़ी कमा रहा है ना बंदा, मिलियन ट्रैफिक आता है इसके वेबसाइट के ऊपर। सो ये जो टूल है, ठीक है, ये सब एसईओ रिलेटेड है, कोई कैलकुलेटर है, ठीक है, कोई जनरेटर है। सो इसके ऊपर आपको Adsense Approval मिलेगा। अब दूसरी वेबसाइट है जिसके ऊपर काफ़ी प्यारे एड्स आते हैं और एड्स बहुत आते हैं। ठीक है, आप अगर ब्लॉगर के ऊपर काम करते हो तो ये वेबसाइट आपको ज़रूर मिलेगी। ठीक है, ब्लॉग अर्न की, इसके ऊपर काफ़ी सारे टूल्स हैं। अगर आप टूल के ऊपर अगर क्लिक करोगे तो बहुत सारे टूल मिलेंगे इनके। और यहाँ पर इन्होंने एसईओ रिलेटेड टूल रखे हैं, अबाउट अस, प्राइवेसी पॉलिसी, ठीक है, कॉन्टैक्ट अस पेज, ये सब इन्होंने क्रिएट किया है। सो आप यहाँ से बस एक बेसिक सा आपको जनरेट करना है, एक छोटी सी इंफॉर्मेशन डाल के। सो ये भी बहुत ही अच्छा अर्निंग करता है यहाँ पर। ठीक है, अब मेरी वेबसाइट है यहाँ पर, ये मैंने अभी अभी क्रिएट की है। ठीक है, इसके ऊपर भी Adsense है, आप देख सकते हो, ये देखो। ठीक है, ये क्या है, ये Adsense नहीं है तो क्या है, ये Adsense के ऐड है ना, देखो गूगल एड्स यहाँ पर शो हो रहा है। सो ये कैसे है, तो इसकी एक ट्रिक होती है Adsense Approval लेने की। ठीक है, अगर गाइज आपको भी ऐसे स्मॉल एसईओ जैसी वेबसाइट बनानी है, ये मैंने वर्डप्रेस के ऊपर बनाई है, तो काफ़ी कम प्राइस में मैं ऐसी टूल वेबसाइट आपको बना के दूंगा। और डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर दिया है मैंने, Whatsapp नंबर है, बस आप मुझे एक हाई मैसेज डालना। ठीक है, और मुझे प्राइस पूछो, मैं आपको प्राइस का रिप्लाई दूंगा, एक दिन के अंदर ये वेबसाइट बना के दे दूंगा आपको, ठीक है। ब्लॉगर के ऊपर ए टू जेड टूल की वेबसाइट भी बनाते हैं हम, और वर्डप्रेस के ऊपर भी ए टू जेड टूल की वेबसाइट बनाते हैं हम, ठीक है। सो इसे मैं करता हूँ कट और हम हमारे टॉपिक के तरफ आगे बढ़ेंगे। Okay so guys, topic start करते हैं हमारा। सो, मेरा नाम है राज वल्तारा, आप हो Valtara Explainer CHANNEL के ऊपर। अगर CHANNEL के ऊपर नए हो तो CHANNEL को जरूर SUBSCRIBE करना, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल बटन के ऊपर क्लिक जरूर करना। सो वीडियो स्टार्ट करते हैं, let's start it. So basically tool website कैसी होती है ये काफ़ी लोग नहीं जानते। देखो, टूल वेबसाइट एक बस सीधा सिंपल एक स्ट्रक्चर होता है जो हर एक चीज़ को जनरेट करके देता है, ठीक है। वो कैसे भी हो सकता है, जैसे कैलकुलेटर हो गया या जनरेटर हो गया, बस वो आउटपुट आपको निकाल के देगा, आपको कुछ फिल करना है और वो आउटपुट निकाल के देगा। अब इसके अंदर Adsense Approval का जो रोल है वो काफ़ी बड़ा होता है, ठीक है। Adsense तुरंत यहाँ पर अप्रूवल नहीं देता, इसका एक रीज़न है, वो अगर आपको पता चले तो आप Adsense Approval यहाँ पर काफ़ी जल्दी ले सकते हो। सबसे पहले तो मैं आपको बोलूँगा, आप कभी भी अगर टूल वेबसाइट क्रिएट कर रहे हो तो आपको एक्सपायरी डोमेन की तरफ बढ़ना चाहिए, ठीक है। आपके डोमेन की अथॉरिटी अगर स्ट्रांग है, आपके डोमेन के अंदर बैकलिंक्स काफ़ी अच्छे हैं, डोमेन ऑलरेडी इंडेक्स है गूगल के अंदर, पुराना डोमेन है, तो आपको यहाँ पर चांसेस काफ़ी बढ़ जाते हैं टूल वेबसाइट के ऊपर ट्रैफिक आने के और Adsense Approval के, ठीक है। सो एक्सपायरी डोमेन कहाँ से लेते हैं? सो, हम यहाँ पर सर्च करेंगे एक्सपायरी डोमेन, ओके। सो ये वेबसाइट है उसकी, इस वेबसाइट के ऊपर आपको आना है, साइन अप करनी है और यहाँ से आपको डोमेन चॉइस करना है, ठीक है। जो भी डोमेन अगर आप चॉइस करते हो उस डोमेन को आपको होस्टिंगर के ऊपर, गोडैडी के ऊपर जाके पेस्ट करना है और देखना है वो कितने रुपीस का है, बाय हुआ है या नहीं हुआ है। उसके बाद में डोमेन अथॉरिटी चेक करो उसकी। ये पूरी वीडियो में लेके आऊँगा, अगर आपको चाहिए तो कमेंट ज़रूर करना, मैं ये इसके ऊपर एक वीडियो लेके आऊँगा। पर ये बस एक हिल है कि भाई ये आप कर सकते हो और जिससे आपको Adsense Approval मिलने के चांसेस बढ़ जाते हैं, ठीक है। सेकंड ऑप्शन ये है कि आपको Adsense Approval क्यों मिलना चाहिए, ठीक है। आपके ब्लॉग के ऊपर ट्रैफिक कितना है। सो ट्रैफिक मेरे हिसाब से एक हज़ार तो होना ही चाहिए मिनिमम पर डे। अगर पर डे आपके ब्लॉग के ऊपर एक हज़ार का ट्रैफिक है तो भी आपको Adsense Approval मिल सकता है। अब ये कैसे होगा? सो आपका जो ब्लॉग है, आप वर्डप्रेस के ऊपर काम करते हो या ब्लॉगर के ऊपर, हंड्रेड टू हंड्रेड परसेंट उसका एसईओ करो, ठीक है। मैंने रैंक मैथ के ऊपर वीडियोस बनाई है, आपको उसका अच्छा एसईओ करना है, सेवेंटी प्लस स्कोर करो, ग्रीन करो उसको, ठीक है। रैंक मैथ के ऊपर मैं यहाँ पर रैंक मैथ करके सर्च करता हूँ।
रैंक मैथ, ये फ्री एसईओ टूल है। यहाँ पर आपको आना है और इसका जो एसईओ एनालिसिस इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर मैं एक आ, मेरा ही वेबसाइट है, इसको मैं स्कैन करता हूँ, ठीक है। सो आपको मैं दिखाऊंगा यहाँ पर ब्लॉगर के ऊपर और वर्डप्रेस के ऊपर। ओके, अब ये जो स्कोर है मेरा, ये वर्डप्रेस के ऊपर वेबसाइट है, तो 89 स्कोर है और यहाँ पर कितना है मेरा, एक इशू आ रहा है। वो कौन सा इशू है यहाँ पर, आ, मेरे हिसाब से ये मिनीफाई जावास्क्रिप्ट का ये इशू है, ठीक है। सो ये इनफ है, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसके अंदर, पर आपका ग्रीन होना चाहिए यहाँ पर, तो आपका एसईओ काफ़ी अच्छा है। और एक इशू है ब्लॉगर के अंदर, यहाँ पर आपको इमेज अल्टरनेटिव का ये जो एरर है ये आएगा, ठीक है। उसके बाद आपको ये भी एक लिंक्स रेडियो का भी एक एरर आएगा, और जो फिक्स नहीं होगा उसके बारे में मैं बता रहा हूँ यहाँ पर। और दूसरा जो एरर है वो एरर ये वाला कैनोलेशन, ये भी एक एरर काफ़ी बेकार है, ये भी जल्दी फिक्स नहीं होता है, ओके। और ये एक एरर जावा वाला, सो ये आप फिक्स नहीं कर सकते ब्लॉगर के अंदर, और इसे करना भी मत क्योंकि आपका टेम्पलेट ख़राब हो जाएगा। ऑलरेडी वो फ्री है, फिर वो लॉक हो जाएगा, ओके। सो यहाँ पर आके अच्छा एसईओ करो तो एक चांस आपका बढ़ जाता है Adsense Approval का। अब जो तीसरा पॉइंट है वो कौन सा है, तो वो है आपका टेम्पलेट। बहुत लोग यही गलती करते हैं कि बहुत सारा ऐसा कचरा भर के रखेंगे, कैटेगरीज का, स्लाइडर का, इमेजेस, ऐसे ऐसे इमेजेस बड़े बड़े साइज के ऐड करेंगे, जिससे आपकी वेबसाइट काफ़ी स्लो होती है। सो इससे आपको Adsense Approval कैसे मिलेगा, देखो ये पूरी साइकिल है। सबसे पहली चीज़, अगर आपकी वेबसाइट स्लो है तो वो रैंक नहीं होगी, गूगल उसे रिजल्ट में नहीं लेके आएगा, और वो रिजल्ट में नहीं आएगा तो उसके ऊपर ट्रैफिक नहीं आएगा, ट्रैफिक नहीं आएगा सो गाइस आपको Adsense Approval कैसे मिलेगा? ट्रैफिक काफ़ी मैटर करता है Adsense Approval के लिए। सो ये चीज़ आपको ज़रूर ध्यान देनी है, ठीक है। सो इतने तीन पॉइंट्स आपको ज़रूर ध्यान देने हैं, ओके। अब बात करेंगे हम चौथे पॉइंट की, और वो है आर्टिकल। अब आप सोचोगे ये जो tool website है इसके अंदर आर्टिकल कैसे पब्लिश करें। सो इसका एक ऑप्शन आता है, आप वर्डप्रेस के ऊपर वो कर सकते हो, ब्लॉगर के ऊपर नहीं कर सकते, पर ये जो ऑप्शन है वो स्पेशली वर्डप्रेस के लिए है, ठीक है। सो वर्डप्रेस के अंदर आप ब्लॉगिंग भी करो उसी वेबसाइट के अंदर, तो आपको बहुत ही जल्दी ट्रैफिक मिलेगा और इससे Adsense Approval भी मिलेगा, ठीक है। सो ये चीज़ आपको ज़रूर ध्यान रखनी है। अगर गाइज आपको Adsense Approval चाहिए तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हो, मैं आपको गाइड कर सकता हूँ इस टॉपिक के ऊपर। और दूसरी चीज़, आप अगर सेटिंग करना चाहते हो, हंड्रेड टू हंड्रेड परसेंट रैंक करना चाहते हो अपने ब्लॉगर वेबसाइट को या वर्डप्रेस वेबसाइट को, सो ट्रिपल नाइन रुपीज़ में मैं आपको ये सेटिंग करके दूंगा। एक घंटे के अंदर आपको आपकी वेबसाइट हैंड ओवर करूंगा। सो गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।